जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, A can complete a piece of work in ten one by eight more day A and B working together. यानी कि आपको क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि ए और बी है जो मिलकर किसी काम को एक्स डेज में करते हैं, और अगर वो काम अकेले ए करे तो वो कितना टाइम एक्स्ट्रा लेता है, एट्टी वन बाय में एट डेज लेता है। सेम ऐसे ही मुझे बी का भी दिया होगा, देखते हैं बी टेक्स कितना ट्वेल्व पॉइंट फाइव, यानी ट्वेल्व पॉइंट फाइव यानी वन ट्वेंटी फाइव बाय में टेन, तो इसे पाँच से डिवाइड कर देते तो पच्चीस बटे में कितना होगा दो डेज, यानी कितना हो जाएगा एक्स प्लस का ट्वेंटी फाइव बाय में टू डेज। अब देखिए जब भी आपको इस टाइप का क्वेश्चन मिले कि ए बी से ए इतना है, ए बी से बी इतना है, तो आप क्या करें, इस ए बी की अगर आपको डेज निकालना तो क्या करना है आपको ए बी इक्वल टू में अंडर रूट के अंदर इनके डिफरेंस की वैल्यू को आप यूज़ करेंगे, एटी वन बाय में एट इंटू में ट्वेंटी फाइव बाय में कितना आ जाएगा टू, तो एक्स की जो वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आएगी आपकी, यहाँ हो जाएगा नाइन इंटू में नाइन इंटू में कितना फाइव इंटू में फाइव और फोर इंटू में फोर, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव बाय में फोर डेज। अब मुझे निकालना है बी का, तो आप इस वैल्यू को डायरेक्ट इसमें रख दीजिए, तो कितना है फोर्टी फाइव बाय में कितना है फोर है, प्लस में कितना हो जाएगा मेरे पास में ट्वेंटी फाइव बाय में कितना टू है, तो ये कितना हो जाएगा आपका फिफ्टी, यानी फिफ्टी प्लस का फोर्टी फाइव बाय में कितना हो जाएगा फोर, तो ये कितना होगा नाइन्टी फाइव बाय में फोर। तो निकाल लेते हैं, चार दूनी आठ दो, चार तिया बारह, दो बटे में कितना, चार तिया बारह तीन बटे में कितना हो जाएगा आपका चार, यानी कि twenty three three by four days में बी अकेले उस पूरे कार्य को कंप्लीट कर लेगा। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।